Hello friends, welcome to GK study. तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं new chief justice of Himachal Pradesh के बारे में। HP Current Affair के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं। फॉर एग्जांपल Indian Polity से रिलेटेड, जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपके एग्जाम में जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं चीफ जस्टिस की थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए, फर्स्ट जो चीफ जस्टिस थे हिमाचल प्रदेश के वो थे मिर्जा हमीदुल्ला बेग, ये आप सभी को पता ही होगा और बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। और जो ट्वेंटी सिक्स नंबर के थे वो थे आपके मोहम्मद रफीक, ठीक है, यानी कि प्रेजेंटली जो वर्क कर रहे हैं, ठीक है, और बहुत जल्दी जो है वो अपने कार्यकाल से जो है वो यहाँ पर सेवानिवृत्त हो जाएंगे, ठीक है। तो ये दो पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट याद रखने हैं। फर्स्ट थे आपके मिर्जा हमीदुल्ला बेग और दूसरे ट्वेंटी सिक्स नंबर के, ये आपको नंबर जरूर याद रखना है, जो छब्बीसवें हमारे Chief Justice Of Himachal Pradesh थे हाई कोर्ट के, वो थे मोहम्मद रफीक। मोहम्मद रफीक जी की बात करें तो 14 अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस justice Mohammad Rafiq took oath as the chief justice of Himachal Pradesh high court. चौदह अक्टूबर 2021 को जो है इन्होंने हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर जो है वो शपथ ग्रहण करी थी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बनते हैं। उसके अलावा लीला सेठ जी के बारे में अगर बात करें तो ये first female chief justice of Himachal Pradesh high court थी और इसके साथ साथ जो है वो दिल्ली हाई कोर्ट की भी पहली महिला चीफ जस्टिस थी। तो ये क्वेश्चन भी आपसे जो है वो पूछा जा सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको पता होने जरूरी है। मैंने इसलिए ऐड कर दिया क्योंकि जो आपके एचपीएसएससी के एग्जाम्स होते हैं उसमें जरूर ये इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो पूछे जा सकते हैं। और अभी जो है वो न्यू चीफ जस्टिस जो है वो आपके नियुक्त होंगे, यानी कि सिलेक्शन हो चुकी है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे मतलब कि ये पॉइंट बन सकते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं बॉम्बे हाई कोर्ट के वरिष्ठतम न्यायाधीश जो आपके अमजद ई सैयद है वो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के सताईसवें मुख्य न्यायाधीश जो हैं वो होंगे, ठीक है। तो कौन से नंबर के होंगे? वो होंगे आपके ट्वेंटी सेवंथ नंबर के। कौन होंगे? अमजद ई सईद, ठीक है। तो ये नंबर भी आपको याद रखना है, नाम भी याद रखना है। बाकी पहले कौन थे, इससे पहले कौन थे, लेडीज कौन थी पहली, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। तो जो 25 मई को जो है वो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश जो है वो मोहम्मद रफीक, वो बासठ वर्ष की आयु पूरी होने पर जो है वो सेवानिवृत्त हो रहे हैं। तो उनके बाद जो आपके हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होंगे वो होंगे आपके अमजद ई सईद और जो की होंगे सताईसवें नंबर के। यहां पर आप इमेज जो है वो देख सकते हैं। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं जो कि आपके Indian Polity में भी पूछे जा सकते हैं और ये जो न्यूज है वो आपकी करंट अफेयर की है, तो इससे रिलेट करके भी जो है वो पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले तो देखिए उच्च न्यायालय के बारे में अगर बात करें, हाई कोर्ट के बारे में, तो संविधान के भाग 6 यानी कि पार्ट 6 में जो है वो आर्टिकल 214 से लेकर आपका 231 तक उच्च न्यायालय के बारे में, उसके विषय के बारे में बताया गया है। किस कौन कौन सा आर्टिकल है? 214 से लेकर 231 और पार्ट कौन सा है, भाग है आपका 6, ठीक है। सबसे पहले आपको ये याद रखना है। उच्च न्यायालय में अगर न्यायाधीश की बात करें तो इनकी नियुक्ति जो है वो आपके राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, प्रेसिडेंट द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। और जो मुख्य न्यायाधीश और या फिर संबंधित राज्य, जो भारत के मुख्य न्यायाधीश होते हैं और जो आपके संबंधित राज्य के, यानी कि अगर मान लीजिए हिमाचल प्रदेश में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति हो रही है तो वहां के जो राज्यपाल होंगे, ठीक है, एचपी के, प्लस जो आपके भारत के मुख्य न्यायाधीश होंगे उनसे सलाह करके जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है, ठीक है। तो ये चीज आपको जो है वो याद रखनी है। उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की योग्यताओं की अगर बात करें तो सबसे पहले तो न्यायिक कार्य जो होते हैं उसमें दस साल का उनको जो है वो अनुभव होना चाहिए। उसके साथ साथ जो है वो आपके उच्च उच्च न्यायालय हो गए या फिर जो भी मतलब कि जो भी आपके उच्च न्यायालय हो गए या फिर अन्य न्यायालय होंगे उसमें दस साल का उनको अधिवक्ता वो रह चुके हों, तो ये एक्सपीरियंस उनके पास होना जरूरी है अगर वो किसी हाई कोर्ट का जज के रूप में सिलेक्ट होना चाहते हैं। शपथ की बात करें तो शपथ आपको पता ही होगा, जो शपथ दिलाते हैं वो दिलाते हैं राज्यों के राज्यपाल, ठीक है। यानी कि अगर आज अमजद ई सईद जो है वो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं तो इनको जो शपथ दिलाएंगे वो दिलाएंगे आपके राज्यपाल हिमाचल प्रदेश के, ठीक है जी, ये चीज याद रखिएगा। अब मेन बात आती है कार्यकाल की, तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल होता है आपका बासठ, उम्र जो होती है वो बासठ साल की होती है। यहां पर भी लिखी गई है कि बासठ साल की आयु जो है वो उन्होंने पूरी कर ली है, ठीक है। संविधान में जो है वो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्यकाल भी जो है वो निश्चित अभी नहीं किया गया है, बट उम्र एज जो है वो बताई गई है ट्वेंटी सिक्सटी टू जो है आयु तक वो अपने पद पर जो है वो बने रह सकते हैं। बाकी अगर इनको हटाने की प्रक्रिया के बारे में बात करें तो महाभियोग जो है एक न्यायाधीश जांच अधिनियम होता है 1968 में आया था, उसके अकॉर्डिंग महाभियोग जो है वो चलाया जा सकता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट जो है वो ये आपकी इंफॉर्मेशन है। बाकी Indian Polity की सीरीज हमने चलाई है, उसमें डिटेल में कभी बात करेंगे। आपको हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर के तौर पर जो है वो ये चीजें याद रखनी है कि हिमाचल प्रदेश के जो सताईसवें मुख्य न्यायाधीश बनेंगे वो बनेंगे अमजद ई सईद, और बाकी जो पुराने थे वो कौन कौन से थे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।